Signal transduction जो signal transduction होती है यह वह प्रोसेस है जिसमें कोई भी जो signalling molecules या केमिकल बाहर से सेल सरफेस या जो सेल होती है उनकी बाहरी सतह पर इंटरेक्ट करता है या जुड़ता है और फिर वहाँ से फिर जो सेल्स के आंतरिक भाग में न्यूक्लियस तक पहुंचकर उसे इफ़ेक्ट करता है, तो यह प्रोसेस signal transduction कहलाती है। इनमें जो न्यूक्लियस में यह मॉलिक्यूल जीन जैसी क्रियाओं में चेंजेस लाकर प्रोटीन जो सिंथेसिस की क्रिया होती है उनमें रिस्पॉन्स करता है तथा यह जो मॉलिक यह केमिकल या मॉलिक्यूल या कोई भी एलिमेंट हो सकता है। इस क्रिया को हम signal transduction कहते हैं। इनकी आवश्यकता देखेंगे। हमारी जो बॉडी में बहुत सारी सेल्स पाए जाते हैं, इनकी संख्या लाखों करोड़ों में होती है तथा यह जो सेल्स होती है वह हमारी बॉडी में होने वाली जो सभी स्पेसिफिक फंक्शन होती हैं उनको कंप्लीट करते हैं। इनमें जो सेल्स होती हैं वह एक दूसरे से बॉडी से इंटरेक्ट कर बहुत सारे एवं अलग अलग प्रकार के जो सिग्नल pathway का कार्य करते हैं और जो इस प्रकार की क्रिया होती है इसके अंत में दो प्रतिक्रियाएं सामने आती हैं। इसमें फर्स्ट है सेल ग्रोथ या सेकंड है सेल डेथ। इस क्रिया के फलस्वरूप सेल ग्रो करता है या सेल डेथ की प्रोसेस होती है। इसमें हम देखेंगे bringing a chemical signal inside the cell. जो कोई भी केमिकल जो सिग्नल होता है वह सेल के अंदर जाता है तो यह एक्टिवेट हो जाती हैं, यह न्यूक्लियस को प्रभावित करता है, जिससे दो प्रकार की क्रिया होती है, या तो सेल ग्रोथ एवं डिवाइड होता है या सेल डेथ होती है। इसमें हम signal transduction में इसके कंपोनेंट्स देखते हैं। इसमें फर्स्ट है signalling molecule, सेकंड है सिग्नल रिसेप्टर, थर्ड है signal convare, फोर्थ है signal transducer और फिफ्थ है transcription factor. इसमें फर्स्ट हम देखेंगे signalling molecules. सिग्नलिंग जो मॉलिक्यूल्स होती हैं यह लिगेंड और केमिकल मॉलिक्यूल या एलिमेंट हो सकता है। यह जो signalling molecules होता है वह रिसेप्टर के माध्यम से सेल में प्रवेश करता है और यह मॉलिक्यूल इनएक्टिव फॉर्म में होता है जो बाद में एक्टिव होकर अपने कार्य को करता है। इसमें सेकंड हम देखेंगे सिग्नल रिसेप्टर। जो सिग्नल रिसेप्टर होता है वह सेल के सरफेस पर स्थित होता है। यह सिग्नल रिसेप्टर सेल सरफेस पर स्थित होता है तथा लिगेंड जो होती हैं उन्हें टाइटली अटैच करने का कार्य करता है।
इसमें जो सिग्नल receptors होते हैं वह दो भागों से मिलकर बना हुआ होता है। इसमें एक आउटर साइड पार्ट होता है और एक इंट्रासेलुलर पार्ट होता है। इसमें जो आउटर पार्ट होता है वह लिगेंड को कैच करने का कार्य करता है और जो इनर पार्ट होता है वह लिगेंड को, जो लिगेंड होती है उन्हें सेल के अंदर डालने का काम करता है। जो receptors होते हैं यह कई प्रकार के हो सकते हैं। इसमें जैसे है आयन चैनल लिंक्ड रिसेप्टर और सेकेंड है ट्रायोसिन काइनेज लिंक्ड रिसेप्टर। इसके बाद हम देखते हैं signal convare. जो signal convare होती है इनमें g protein signal convare के रूप में उपस्थित होती है। इसमें जो g protein है इसकी अलग से एक वीडियो बनाया गया है, वो आप देख सकते हैं। यह जो सिग्नल g protein होती है यह लिगेंड को कैच करने का कार्य करता है तथा जो यह लिगेंड को कैच कर इसे signal transducer में देता है। इसके बाद हम फोर्थ देखेंगे signal transducer. Signal convare से जो लिगेंड होती है वह signal transducer में जाता है और तब ये इनएक्टिव फॉर्म में होती है। Signal transducer में ए सी ई एडिनिल साइक्लेज एंजाइम उपस्थित होती हैं जो लिगेंड को एक्टिव करने का कार्य करती हैं और जब यह लिगेंड एक्टिव हो जाता है तो यह सेल में पहला रिस्पॉन्स देता है। इसे हम second messenger भी कहते हैं। फिर इसके बाद है फिफ्थ है transcription factor. ट्रांसक्रिप्शन जो फैक्टर्स होती हैं वह सेल में प्रेजेंट होती हैं और लिगेंड के साथ जो न्यूक्लियस में न्यूक्लियोपोर होती हैं उनके माध्यम से प्रवेश करते हैं और जो न्यूक्लियस होती है उनको इफ़ेक्ट करती है। इनमें न्यूक्लियस में पहले से ही उपस्थित जो डीएनए होती है उनसे एमआरएनए और एमआरएनए से फिर ट्रांसलेशन की क्रिया होती है और इस प्रकार जो एमआरएनए होता है वह बाहर आकर प्रोटीन का निर्माण करता है और फिर यही प्रोटीन जो सेल्स होती हैं उन्हें सेल ग्रोथ और सेल डेथ के लिए अलाउड करती है। जो सेल ग्रोथ में सेल्स डिवाइड होती हैं और सेल साइकिल के अंतर्गत आता है तथा जब सेल डेथ में सेल मर जाती हैं और यह एपोप्टोसिस के अंतर्गत आता है। इसके बाद हम देखते हैं first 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 messenger. First messenger, जो first messenger क्या होता है, यह सेल के बाहर से आता है। यह कोई भी हार्मोन्स एंजाइम के रूप में होती हैं, इन्हें हम लिगेंड भी कह सकते हैं। उदाहरण के लिए है इंसुलिन हार्मोन। जो इंसुलिन हार्मोन्स होती है यह जो सेल होती है उनके सरफेस भाग से रिसेप्टर के माध्यम से जुड़ता है या इनएक्टिव फॉर्म में होती है तथा जो इंसुलिन हार्मोन होता है वह सेल के अंदर पहुंचकर जो हमारे ब्लड में जो ग्लूकोज लेवल होती है उन्हें कंट्रोल करने का काम करता है। यह पैंक्रियाज के जो ग्लैंड होती है उनके द्वारा इंसुलिन हार्मोन्स सीक्रेट होती हैं। इस प्रकार यह जो ब्लड में ग्लूकोज होती है उनके लेवल को कंट्रोल करने का कार्य करती हैं। इसके बाद हम देखते हैं second messenger. जो first messenger जो कोई कोई केमिकल मॉलिक्यूल्स, हार्मोन या एंजाइम या जब सेल के जब अंदर या पहली बार कोई भी प्रतिक्रिया या रिस्पॉन्स करते हैं तब उन्हें हम second messenger कहते हैं। ये जो first messenger के द्वारा ही निर्मित होते हैं। Example of second messenger, second messenger के विभिन्न एग्जाम्पल दिए गए हैं जैसे C A M P cyclic adenosine monophosphate, G M P guanine monophosphate, I P three inositol triphosphate and fourth है कैल्शियम ई टी सी। इसमें हम signal transduction की प्रोसेस को देखेंगे। जो सबसे पहले जो इस लिगेंड होता है वह कोई भी केमिकल्स या एंजाइम हो सकता है। यह लिगेंड सबसे पहले सेल के बाहर होता है एवं यह इनएक्टिव फॉर्म में होता है। यह रिसेप्टर के द्वारा कैच कर लिया जाता है और रिसेप्टर, ये जो रिसेप्टर होते हैं यह लिगेंड को सेल के अंदर ले जाते हैं और यह जो लिगेंड होता है बाद में g protein के पास जाता है। यह g protein है इसके पास जाता है और खुद जो होता है वह g protein को एक्टिव कर देता है एवं खुद इनएक्टिव फॉर्म में होते हैं। जो जी प्रोटीन्स होती है उनमें तीन लोब होते हैं, अल्फ़ा, बीटा एवं गामा। यह अल्फ़ा और गामा यह सेल सरफेस से जुड़े हुए होते हैं तथा जो बीटा होती है वह अल्फ़ा एवं गामा के बीच स्वतंत्र रूप से लटके रहते हैं तथा यह जीटीपी फॉर्म में होता है। जब लिगेंड अल्फ़ा से जुड़ने वाले होते हैं तब इनके बीच का जो बॉन्ड होता है वह टूट जाता है एवं जो बी, बीटा होती है एवं गामा होती है वह अल्फ़ा से अलग हो जाती हैं और यह फिर जीडीपी फॉर्म में आ जाता है। इसके पश्चात जो अल्फ़ा होती है वह एक्टिव हो जाती है, यह फिर से जीटीपी फॉर्म में आ जाता है और जो जी प्रोटीन से जो लिगेंड होती हैं वह signal transducer में प्रवेश कर देते हैं। इसमें जो signal transducer में प्रवेश कर जाते हैं।
इसमें पी एल सी यह एक एंजाइम है, फॉस्फोलाइपेज साइक्लिक एंजाइम तथा P I P two phosphatidyl inositol diphosphate. इनमें जो पी एल सी एंजाइम होता है यह उपस्थित होता है तथा P I P two phosphatidyl inositol diphosphate यह भी प्रेजेंट होता है। यह लिगेंड को एक्टिव कर I P three में कन्वर्ट कर देता है, जो एक second messenger होता है। यह लिगेंड एक्टिव होकर सेल में पहला रिस्पॉन्स देता है, जिसे हम second messenger कहते हैं I P three. यह प्रोटीन जो यह second messenger होता है, यह प्रोटीन काइनेज एंजाइम को एक्टिव करने का कार्य करती है और तथा साइटोप्लाज्म में उपस्थित जो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर होती है उन्हें एक्टिव करने का कार्य करते हैं, जिससे जो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होती है उनमें जो सी ए प्लस आयंस होते हैं वह बाहर साइटोप्लाज्म में निकल जाते हैं और जो एन ए प्लस आयन होती हैं वह ई आर में प्रवेश करने लगती है। जो सेल्स होती है उनके साइटोप्लाज्म में सोडियम में एन ए प्लस की जो सांद्रता होती है तथा ई आर में कैल्शियम आयन की सांद्रता होती है। इससे एन ए प्लस आयन जो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में प्रवेश करने लगता है और जो इसके अंदर उपस्थित सी ए प्लस आयन जो होती हैं वह बाहर साइटोप्लाज्म में आ जाता है और जिससे जो सेल्स होती है उनकी सांद्रता प्रभावित होती है। इस प्रकार यदि जो सांद्रता होती है उनको सेल अगर सहन कर लेता है तो यह सेल के लिए लाभदायक होता है और सेल डिवीज़न करता है, और यदि यह सेल सहन नहीं कर पाता है तो वह मर जाता है। यह यह क्रिया calcium कैल्शियम cascade कहलाती है। इस प्रकार की प्रोसेस से जो सेल होती है वह या तो ग्रोथ करता है, डिवाइड करता है या सेल डेथ की प्रोसेस होती है। इसमें हम देखेंगे जो signalling molecules होती हैं वह रिसेप्टर के माध्यम से यह signal convare में जाती है तथा signal convare के बाद यह signal transducer में पहुंचती है। इनमें कुछ transcription factors होती हैं जो कि न्यूक्लियस में प्रवेश करते हैं तथा वहाँ से डीएनए से जो एमआरएनए तथा प्रोटीन ट्रांसलेशन की जो क्रिया होती है उन्हें प्रभावित करते हैं, जिससे सेल या तो डेथ होता है या सेल डिवाइड करता है एवं ग्रो करता है। इस प्रकार सिग्नल के माध्यम से जो न्यूक्लियस में होने वाली जो क्रियाएं होती है वह इफ़ेक्ट करती है। यह प्रोसेस ही signal transduction कहलाती है।
इसमें जो first messenger वह कोई भी सिग्नल लीगेंड लीगेंड होता है, यह कोई भी मॉलिक्यूल्स या एलिमेंट्स हो सकता है तथा यह जो एक्टिव होकर अपना पहला रिस्पॉन्स देता है तो यह second messenger कहलाता है तथा इसके पश्चात ही signal transduction की क्रिया होती है।